देखो लास्ट डिस्कशन के बाद हमने जो आगे पढ़ा वो क्या पढ़ा कि हमारे पास जो इन्वेस्टमेंट्स हो सकती हैं वो इंटरेस्ट बियरिंग इन्वेस्टमेंट्स हो सकती हैं। जो ये इन्वेस्टमेंट्स होंगी इंटरेस्ट बियरिंग, ये किसी भी तरह की हो सकती हैं। These can be investments in debentures, investment in government securities, investment in bonds etcetera, कुछ भी हो सकता है। जब भी आपके पास इन्वेस्टमेंट का अकाउंट बनाया जाता है तो इसका एक फॉर्मेट होता है। उस फॉर्मेट के अंदर हम अपने पास कितने कॉलम बनाते हैं? हम अपने पास फेस वैल्यू का कॉलम बनाते हैं जो कि एक इंफॉर्मेशन के लिए होता है। ऑफ कोर्स डेबिट में भी बनता है और क्रेडिट के अंदर ही बनता है। एक हम अपने पास इंटरेस्ट का अकाउंट बनाते हैं जिसका छोटा कॉलम उसी लेजर में आ जाता है, इसका भी एक डेबिट कॉलम होता है और एक क्रेडिट कॉलम होता है। और एक हम बनाते हैं इन्वेस्टमेंट अकाउंट जो रियल में इन्वेस्टमेंट अकाउंट है। तो ये सबको अगर शक्ल देखें तो क्या ये लंबे जहाज जितना बन जाता है? ये लंबे जहाज जितना बन जाता है, जिसके अंदर हम फेस वैल्यू भी लिखते हैं, जिसमें हम इंटरेस्ट भी लिखते हैं और जिसमें हम अमाउंट भी लिखते हैं। इस तरह का ये खाता बनता है। ऑफ कोर्स डेट का कॉलम भी साथ में बनता है। ये आपके पास एक फॉर्मेट होता है। हमें इस सवाल में जो सबसे बड़ी दिक्कतें आती हैं, एक दिक्कत आती है कि हमें हर जगह इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करनी पड़ती है एट ईच ट्रांजैक्शन। हमें हर ट्रांजैक्शन पर कैलकुलेशन करनी पड़ती है। <clears throat> तो हमें अपने पास जब ये कैलकुलेशन करनी पड़ती है तो कौन-कौन सी ट्रांजैक्शंस हो सकती हैं? एक तो हो सकता है ओपनिंग बैलेंस। क्या ओपनिंग बैलेंस में भी मुझे इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करनी पड़ सकती है? हाँ, मेरा ओपनिंग बैलेंस में एक्रूड इंटरेस्ट होता है। तो एक्रूड इंटरेस्ट जो है ये किन सवालों में होता है? जिनमें भी <clears throat> एक्रूड इंटरेस्ट किन सवालों में भी होता है जिसमें भी when interest date and year beginning and date are matching के not matching. तो जहाँ पर भी ये मैच नहीं करता है वहाँ वहाँ पर भी वहीं वहीं पर एक्रूड इंटरेस्ट होता है। तो ओपनिंग बैलेंस में हमको एक्रूड इंटरेस्ट निकालना पड़ता है, हमें परचेज में भी एक इंटरेस्ट निकालना पड़ता है, हमें सेल में भी इंटरेस्ट निकालना पड़ता है, हमें इंटरेस्ट डेट्स पर भी इंटरेस्ट कैलकुलेट करना पड़ता है और हमें क्लोजिंग बैलेंस पर भी एक्रूड इंटरेस्ट निकालना पड़ता है। इंटरेस्ट कभी भी निकालें, इसकी कैलकुलेशन कैसे होगी? इसकी कैलकुलेशन होगी फेस वैल्यू। क्या ये हमेशा फेस वैल्यू पर होता है? एक्चुअल में ये पेड अप वैल्यू है, लेकिन चूँकि सवाल में पेड अप वैल्यू दी नहीं होती इसलिए हम फेस वैल्यू लेते हैं। क्या ब्याज आपको मार्केट वैल्यू पर मिलता है? The answer is no. ब्याज किस पर मिलेगा आपको? पेड अप वैल्यू, लेकिन वह है नहीं तो face value into rate of interest. Rate of interest question में क्या आपको दिया जाएगा? The answer is yes. अगर आपको मल्टीपल रेट वाली इन्वेस्टमेंट्स हैं तो क्या उनका एक ही लेजर है कि मल्टीपल लेजर्स होंगे? उनके मल्टीपल लेजर्स होंगे जिसके अंदर अपने पास हम क्या कर सकते हैं, हम उसके अकॉर्डिंगली स्टार्ट करेंगे। मल्टीप्लाइड बाय, हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे? विद the periods. तो हमको इसके अंदर लिखना पड़ेगा फ्रॉम से लेकर टू तक। तो फ्रॉम कहां से लेना है? From the last interest date. कौन सी डेट से? लास्ट इंटरेस्ट डेट से कहां तक जाना है? टुडे तक, यानी आज तक आपने लेना है। इससे आपके पास ये अमाउंट आएगा। अक्षत कह रहा है क्या ये चैप्टर खत्म हो गया? आधा खत्म हो गया। ओके, अब मुझे ये बताओ, इंटरेस्ट के अलावा मुझे अपने पास परचेजेस के अंदर कॉस्ट भी ढूंढनी पड़ती है कि परचेज की कॉस्ट क्या है। जब हम परचेज की कॉस्ट देखते हैं तो सवाल दो तरह के डेटा से स्टार्ट हो सकता है। या तो आपको कम इंटरेस्ट प्राइस दिया होगा क्वेश्चन के अंदर, या आपको एक्स इंटरेस्ट प्राइस दिया होगा क्वेश्चन के अंदर। अगर आपने कम इंटरेस्ट प्राइस है तो आप कॉस्ट कैसे निकालेंगे? क्या इसमें से आप पहले इंटरेस्ट को माइनस कर देंगे? इंटरेस्ट ऊपर निकालना सिखा दिया है, तो मुझे बताओ क्या ये एक्स इंटरेस्ट प्राइस आ जाएगा? ये एक्स इंटरेस्ट प्राइस आ जाएगा। इसमें हम लगाएँगे कमीशन। कमीशन किस पर लगाएँगे? कम इंटरेस्ट प्राइस पर। कमीशन किस पर लगाएँगे? कम इंटरेस्ट प्राइस पर। स्टैंप ड्यूटी किस पर लगाएँगे? On ex interest price. Plus कोई और भी खर्चे अगर सवाल वाला देता है तो लिख दो। ये क्या कहलाएगी? ये कहलाएगी कॉस्ट। और अगर एक्स इंटरेस्ट ही है तो आप एक्स इंटरेस्ट को ही लेंगे। फिर कमीशन किस पर कैलकुलेट करोगे? एक्स इंटरेस्ट प्राइस पर कैलकुलेट करोगे। फिर उसके बाद स्टैंप ड्यूटी किस पर कैलकुलेट करोगे? वो भी एक्स इंटरेस्ट पर करोगे। और फिर उसके बाद अगर कोई अदर खर्चे हैं उनको भी ले लोगे तो क्या बन जाएगी? हमारे पास कॉस्ट आ जाएगी। अब उसने आपको कहा कि अगर कभी-कभी सेल आ जाए तो सेल प्राइस भी क्वेश्चन में क्या आपको दोनों प्रकार से दे सकता है? वो कम इंटरेस्ट प्राइस भी दे सकता है और वो एक्स इंटरेस्ट प्राइस भी दे सकता है। <clears throat> अगर वो कम इंटरेस्ट प्राइस देता है तो आपको इसमें से क्या करना पड़ेगा? इंटरेस्ट को माइनस करना पड़ेगा, जो इंटरेस्ट का अमाउंट है उसे माइनस करेंगे। और अगर एक्स इंटरेस्ट है तो एक्स इंटरेस्ट में आपने कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। ये एक्स इंटरेस्ट वैल्यू निकल आएगी और ये एक्स इंटरेस्ट वैल्यू ही है। इसमें से हम माइनस कर देंगे ब्रोकरेज या कमीशन। <clears throat> इसमें हम माइनस कर देंगे कमीशन। अगर सौदा कम इंटरेस्ट पर हुआ है तो कमीशन किस पर देंगे? कमीशन देंगे ऑन कम इंटरेस्ट प्राइस। अगर सौदा एक्स इंटरेस्ट पर हुआ है तो कमीशन किस पर देंगे? ऑन एक्स इंटरेस्ट प्राइस। तो मेरे पास क्या निकल आएगी? Sale proceed. इनमें कोई और खर्चे नहीं होते हैं, इसलिए इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। इनमें आपको एक छोटा काम और करना पड़ता है। सेल प्राइस ढूँढने के बाद आपको अपने पास गेन और लॉस ऑन सेल भी कैलकुलेट करना पड़ता है। कुर्सी दे दो। <clears throat> गेन और लॉस ऑन सेल जो आपको कैलकुलेट करना पड़ता है तो आप सेल प्रोसीड में से लेस कर देते हो उसकी बुक वैल्यू। बुक वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए आपके पास दो मेथड्स हैं। कौन कौन से दो मेथड्स हैं बुक वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए? या तो आपके पास है फीफो, अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो भी फीफो मेथड ही लगेगा इस, इस, इंटरेस्ट बेयरिंग के केस में। और अगर मान लो आपको वो कहता है एवरेज मेथड या वेटेड एवरेज मेथड, तो आप वेटेड एवरेज मेथड लगाएँगे। जब आप फीफो लेते हैं तो आप लॉट बाय लॉट देखते हो, lot divided by face value of lot into sold वाले की फेस वैल्यू, इससे क्या निकल आती है? Book value. लेकिन जब आप एवरेज करते हो तो आप सारे लॉट को इकट्ठा कर देते हो, उनकी face value of all lots भी इकट्ठा कर देते हो, इनटू सोल्ड वाले की face value is equal to book value निकल आती है। इससे आप अपने पास क्या ढूंढ लेते हो? इससे आप अपने पास गेन और लॉस ले आते हो और गेन और लॉस को भी आप रिकॉर्ड कर देते हो on the date of sale, उसी दिन आप उसको अपने पास रिकॉर्ड भी कर देते हो। फिर मैंने कहा कि आपने अपने पास ये भी काम कर दिया तो अब आपका बैलेंस सीडी भी निकलता है। तो बैलेंस सीडी जो निकलेगा, बैलेंस सीडी में आपके पास जो बैलेंस बचा हुआ होगा, फेस वैल्यू का बैलेंस तो बैलेंसिंग फिगर होगा, इंटरेस्ट में एक्रूड इंटरेस्ट का बैलेंस होगा इफ एनी, अगर होगा तो। और जो आपका बैलेंस बच गया, इस बैलेंस को कैलकुलेट करने के लिए आपको थोड़ा दिमाग दौड़ाना पड़ता है। वो क्या दिमाग दौड़ाना पड़ता है कि अगर वो इन्वेस्टमेंट शॉर्ट टर्म है तो हमें लेना पड़ता है लोअर ऑफ, क्या क्या लोअर लेना पड़ता है? कॉस्ट, जो कि बैलेंसिंग फिगर होता है आपके लेजर का।
या फेयर वैल्यू जो कि क्वेश्चन में गिवन होती है। डिफरेंस अगर इस केस में आता है तो डिफरेंस कहाँ चला जाता है? पी एंड एल में चला जाता है। अगर वो इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म होती है तो आप उसे किस पर रिकॉर्ड करते हो? कॉस्ट पर रिकॉर्ड करते हो। अगर क्वेश्चन में ये पता ना चले ये शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है, तो चूँकि आपके इस टॉपिक में इन्वेस्टमेंट बार बार खरीदी बेची जाती है, इसलिए हम उनको हमेशा क्या मानते हैं? शॉर्ट टर्म मानते हैं, इसलिए आप अपने पास ऐसा करते हैं। अगर क्वेश्चन में फेयर वैल्यू दे ही ना रखी हो तो जो कॉस्ट है वही आपका बैलेंसिंग फिगर आएगा, ऐसे में कोई डिफरेंस नहीं आता है। कभी-कभी क्वेश्चन के अंदर ऐसा हो सकता है कि सेल परचेज की डेट्स एंड इंटरेस्ट की डेट्स में गैप जो आ रहा है वो वन डे का आ रहा है, वन डे का आ रहा है तो उसे आप क्या कर देंगे? इग्नोर करके सवाल कर देना। लेकिन अगर वो गैप जीरो डेज का आ रहा है तो आपको दिक्कत होती है कि पहले कौन सी ट्रांजैक्शन करें। तो फर्स्ट ट्रांजैक्शन हमेशा किसकी करेंगे? इंटरेस्ट की। सेकंड ट्रांजैक्शन किसकी करेंगे? सेल परचेज की। पर अगर क्वेश्चन वाला खुद बता दे कि पहले सेल परचेज करना फिर इंटरेस्ट करना, तो आप उसकी बात मानोगे। ओके, इसका मतलब अगर कुछ नहीं लिखा है, साइलेंट है, तो मैंने कहा if silent, तो आप अपने पास ऐसा करते हैं। ये मैंने बातें बताई। जहाँ हम डेज की कैलकुलेशन करते हैं ब्याज की, ये आमतौर पे सारा डाटा जो निकाला जाएगा किसमें निकाला जाएगा? मंथ में निकाला जाएगा, क्योंकि आपके सवाल में सभी डेटें या तो लास्ट की होंगी या फर्स्ट की होंगी। कभी भी वो डेज अगर बीच में आ जाए तो आपको गिनती करनी पड़ती है डेज की। उनको गिनती करने के लिए वही तरीका लगाना है जो फाउंडेशन में लगाते थे। स्टार्टिंग का डे छोड़ दो, लास्ट डे तक का इंटरेस्ट काउंट करो। ग्रेस डेज का कोई चक्कर नहीं होता, do not add any grace days. यानी कभी भी कोई डेज काउंट करने पड़ जाए तो जिस डेट से लेकर जिस डेट तक जाना है, स्टार्टिंग वाले डेट को छोड़ देना, आखिरी डेट तक इंक्लूड कर लेना, कोई ग्रेस का चक्कर नहीं होता है। ओके, जो आपका लेजर में बचा हुआ बैलेंसिंग फिगर आता है इंटरेस्ट के कॉलम में, कॉलम का, वो पी एंड एल में चला जाता है। और जो आपके पास अदरवाइज अगर कोई बैलेंसिंग फिगर आ जाए इन्वेस्टमेंट अकाउंट में, वो लॉस ऑन वैल्यूएशन होता है, वो भी अल्टीमेटली प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाता है। Gain on sale, loss on sale का लेजर अलग बनता है, वो हमें नहीं बनाना होता, उसका भी बैलेंसिंग फिगर कहाँ चला जाता है? पी एंड एल में चला जाता है। बस इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस कर लोगे तो आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। <clears throat> Priyanshi, I am not sure कि आपके पास इसमें से किस किस।